Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. हाँ, आप हैं मेरे सुपरस्टार्स और आपके लिए ही करंट सिलेबस के अकॉर्डिंग हम बना रहे हैं हिस्ट्री का ये chapter, the first phase of Indian National Movement, early nationalist भी कह सकते हैं इसको। और आपने कहा और हमने बनाया। ध्यान रखिएगा कि ये सब कंटेंट एब्सोल्युटली फ्री है, ये सब लेसन वीडियोस फ्री हैं और स्क्रीन पे हर एक नोट्स जो ये आप देख रहे हैं वो सब कुछ एब्सोल्युटली फ्री है। हमारे ऐप पर जाइए sir tarun rupani और वहां पर आप खोजिए, हाँ वहां पे सर्च करिए फ्री मटेरियल, आपको मिल जाएंगे हमारे सारे नोट्स, वो भी एक नहीं आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स पे। तो चलिए, ये सब पेड कंटेंट्स हैं और सिर्फ और सिर्फ मेरे सुपरस्टार्स के लिए बनाए गए हैं। तो स्टार्ट करते हैं first phase of Indian National Movement. तो हमारे भारत की आजादी की लड़ाई कांग्रेस के बन जाने के बाद और तेज हो गई और विकराल रूप ले लिया। 1885 इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हो चुकी है और अब उसके बाद इंडियन नेशनल फ्रीडम मूवमेंट को तीन फेज में डिवाइड किया जा सकता है। पहला फेज है the early nationalist phase, जिस पे हम ये चैप्टर कर रहे हैं, 1885 से लेके 1907। सर 1907 क्यों? क्योंकि 1907 में जो फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट फेज है कांग्रेस का, मॉडरेट्स का फेज है, वो वहां पर एंड हो जाएगा और एक नया फेज शुरू हो जाएगा, असर्टिव, अर्थात वो कांग्रेस के लोग जो अपनी बात मास मूवमेंट के थ्रू और मैसिव स्केल पे काम करना चाहते थे। तो अगला मूवमेंट, अगला फेज असर्टिव नेशनल मूवमेंट, ठीक है, या असर्टिव नेशनलिस्ट फेज 1907 से लेके 1916 तक। 1916 तक क्यों सर? क्योंकि 1916 में दोनों ही असर्टिव और मॉडरेट्स, जिनको हम अर्ली नेशनलिस्ट कहते हैं, दोनों मिल जाएंगे। फिर आता है गांधी की आंधी, हम इसे कहते हैं गांधीयन एरा। गांधी जी 1915 में इंडियन पॉलिटिक्स में एंटर कर जाएंगे और वहां से लेकर आजादी होने तक गांधी जी की ही पूरे देश में आंधी चलेगी, क्योंकि गांधी जी ही सारे नेशनल मूवमेंट के सबसे बड़े लीडर होंगे। तो स्टार्ट करते हैं first phase of Indian National Movement का स्टार्टिंग। जब हम अर्ली नेशनलिस्ट की बात करते हैं तो ये वो कांग्रेस के लीडर्स हैं जो कांग्रेस के मेंबर होने के साथ-साथ ये भी ध्यान रखते थे कि वो अंग्रेजों के प्रति वफादार थे। They were loyal to British, they had the faith that the British have good sense of justice, they believed that British will play fair with them. तो ये गलत सोच थी, वो उनको बाद में पता चलेगी। हाँ, यह गलत फहमी थी हमारे अर्ली नेशनलिस्ट की, मॉडरेट फेज के लीडर्स की।
तो ये जो कांग्रेस के स्टार्टिंग के लीडर हैं, जिन्होंने कांग्रेस को फॉर्म करने में मदद किया, वही ये लीडर्स हुआ करते थे। ये सच्चे देश प्रेमी तो थे, पर इन्हें अंग्रेजों पर पूरा भरोसा था। ये अंग्रेजों के वफादार भी थे। ये ब्रिटिश रूल को कंटिन्यू रखने में बिलीव करते थे, चाहते थे अंग्रेजों से सिर्फ क्या मिल जाए, स्वराज्य मिल जाए। तो Early Nationalist एजुकेटेड हुआ करते थे, पढ़े लिखे हुआ करते थे, ज्यादातर प्रोफेशनल्स जैसे लॉयर, बैरिस्टर्स, टीचर्स, ऑफिशियल्स। आइए कुछ Early Nationalist को आपको दिखा भी देते हैं। आप देख पाएंगे दादा भाई नेहरू जी जो स्वयं प्रोफेसर रहे हैं, Surendranath Banerjee first Indian to pass ICS exam, Gopal Krishna Gokhale स्वयं बहुत बड़े एजुकेशनिस्ट रहे हैं, कई सारे पेपर्स, कई सारे बुक्स के राइटर हैं। तो सारे एजुकेटेड लोग, पढ़े लिखे लोग शुरुआत के कांग्रेस के लीडर्स रहे हैं। आइए कौन कौन लीडर्स रहे हैं, उनमें से W B C, W C Banerjee, Womesh Chandra Banerjee, ये फाउंडर मेंबरों में से एक है कांग्रेस के। इन्होंने ही फर्स्ट कांग्रेस की पहली जब मीटिंग हुई 1885 में, उसके ये प्रेसिडेंट थे। राजबिहारी घोष जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, आरसी दत्ता, तो ज्यादातर लीडर्स आप देखेंगे ये सब ऐसे लीडर्स थे जो बहुत हाईली क्वालिफाइड हुआ करते थे। हाँ, ऐसा नहीं है कि कोई भी आलू चालू आदमी कांग्रेस का लीडर बनना है, ना ना, बड़े एजुकेटेड क्वालिफाइड लोग। अब उनमें से दादा भाई नेहरू जी स्वयं grand old man of India, Krishna Gopal Krishna Gokhale, Firoz Shah Mehta, justice Ranade ji, हाँ एम जी रानाडे, आप देख पा रहे हैं महादेव गोविंद रानाडे। तो एक से एक बड़े लीडर्स थे हमारे पास, और ये सारे Early Nationalist ओपन माइंडेड थे, मॉडरेट पॉलिटिक्स में बिलीव करते थे और ब्रिटिश क्राउन के प्रति लॉयल थे। कोई एक ऐसा नेशनलिस्ट जिसे हम इन सब में से कह सकते हैं फादर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, जिसने भारत में देश प्रेम जगाया, कौन है? कौन है बताइए, आप बताइए ऐसा कौन सा नेशनलिस्ट है जिसे father of Indian nationalism, Bharat में देश प्रेम जगाने वाला वो लीडर कौन है? चलिए, क्या कहा मालूम है तो टाइप करिए कमेंट बॉक्स पर, मैं आपका वेट कर रहा हूं। और नहीं मालूम है तो वेट करिए, आपको डिटेल में बताऊंगा उनके बारे में भी, उनके कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में बताऊंगा और बताऊंगा वो कौन है। तो Early Nationalist अर्थात कांग्रेस के शुरुआती लीडर्स, इनका अंग्रेजों पे बिलीव था। बिलीव ये था कि ये लोग जस्टिस करेंगे, बिलीव ये था कि ये लोग फेयर प्ले करेंगे, ऑनेस्ट हैं, और अंग्रेजों के प्रति ये इंटीग्रिटी अर्थात ऑनेस्टी से काम करते हैं। उनको बिलीव था कि अंग्रेज स्वयं भी ऑनेस्ट हैं। याद रखिएगा ये इनकी गलतफहमी है, मैं अभी बोल दे रहा हूं, Early Nationalist यहां हमारे गलत हैं क्योंकि अंग्रेज धोखेबाज थे, हैं।
क्या मैंने कहा? अंग्रेजों ने हमेशा भारतीयों को चीट किया, वो हमसे दोहरी नीति, हाँ डबल डबल स्टैंडर्ड्स फॉलो करते थे हमारे साथ, हमारे साथ भेदभाव करते थे। तो ये गलत हो गए हमारे Early Nationalist. और it was hoped that the British would grant home rule. क्या चाहिए हमें? होम रूल चाहिए, मतलब अंग्रेज देश छोड़ के ना जाएं, अंग्रेज यहीं रहें, हम देश को चलाएं, अंग्रेज हमारे ऊपर बस बैठे रहें। सोचिए, क्या अंग्रेजों ने ऐसा कुछ किया था? हाँ, अंग्रेजों ने होम रूल कनाडा को दे रखा था, अंग्रेजों ने ऐसा होम रूल आयरलैंड को दे रखा था, तो ऐसा ही होम रूल हम भारत में भी चाहते थे। Rule within the British empire का नाम दिया गया था। और क्या चाहते थे ये लीडर्स? ये लीडर्स आजादी कभी नहीं बात करते थे। हाँ, फ्रीडम की तो बात ही नहीं हो रही है, Early Nationalist इसकी बात ही नहीं करते थे। They believed British rule had many benefits. उल्टा ये मानते थे कि अंग्रेज हैं तो हमारे भारत को बहुत फायदे हैं। और तो और वो ब्रिटिश को हेल्प भी करना पसंद करते थे। वो चाहते थे कि हमारे यहां वेस्टर्न स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, अंग्रेजों के स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हम लोग काम करें। वो अंग्रेजों पे अगर कोई शिकायत करना चाहते थे तो वो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से, पीसफुल तरीके से, मतलब जब भी करना है विरोध तो कानून के दायरे में रह के करना है। ये अच्छे होने का उनका कारण था। Early Nationalist सच में अच्छे थे। तो क्या डिमांड रखी, क्या उन्होंने मांगा? मैंने कहा आजादी तो कभी मांगी ही नहीं उन्होंने, ना ना ना, आजादी की तो बात ही नहीं करते हैं। पर उस समय जो अत्याचार हो रहे थे उनको कई तरीकों से उन्होंने दूर करने की कोशिश की। उनमें से पहला है कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस करना, जिसे हम कहते हैं कानून में बदलाव लाना, रिफॉर्म्स लाना। क्या वो रिफॉर्म्स थे? जैसे इंडियन काउंसिल को बंद कर दिया जाए। क्यों सर? इंडियन काउंसिल कौन है? ये एक तरह की एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, कैबिनेट है एक तरह का, जो गवर्नर को हेल्प करता है, गवर्नर को सलाह देता है। क्यों इसको बंद कराना चाहते थे ये लोग? क्योंकि इसमें कोई भी इंडियन मेंबर नहीं था, इसीलिए उन्होंने कहा इसको बंद कर दिया जाए। और क्या किया जाए? लेजिस्लेटिव काउंसिल को और असेंबली को उल्टा किया जाए, इसको बढ़ा दिया जाए, क्योंकि इसमें इंडियन मेंबर थे, ठीक है, इसको एक्सपेंड किया जाए और इंडियन काउंसिल को बंद कर दिया जाए। और क्या चाहते थे? इंडियन मेंबर्स की संख्या इंक्रीज की जाए, क्योंकि इंडियंस को अगर इंक्लूड ही नहीं करेंगे कानून में, राय मशवरा करने में, तो फायदा क्या है? उन्होंने एक स्लोगन दिया था, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन, अर्थात हमें कानून बनाने में अपने कॉन्स्टिट्यूशन में आप साथ रखो तभी हम आपको टैक्स देंगे। अच्छा तरीका है ना। They made demand for swaraj. मैंने कहा था क्या चाहिए? होम रूल। आजादी नहीं चाहिए, होम रूल चाहिए। और तो और ये चाहते थे कि हमारे इंडियंस को एग्जीक्यूटिव काउंसिल का मेंबर बनाया जाए। क्या इनमें से डिमांड्स पूरी हुई, नहीं हुई? आइए अभी इसके बाद बताऊंगा कौन कौन सी डिमांड इसमें से पूरी हो भी रही है कि नहीं हो रही है। अच्छा, अगला रिफॉर्म्स क्या चाहते थे? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स चाहते थे, आर्थिक सुधार चाहते थे। क्या था उसमें से? जैसे लैंड टैक्स कम किया जाए, किसानों की रक्षा की जाए जमींदारों से, इंडियन आर्मी पे अंग्रेज बहुत खर्चा कर रही थी, बहुत बड़ी सेना उन्होंने रखी थी, उस पे खर्चे कम किए जाएं, अर्थात वेस्टेज ऑफ मनी रोका जाए। क्या इसके लिए कुछ हुआ था? क्या अंग्रेजों ने कुछ भी बात इन अर्ली नेशनलिस्ट की मानी कि नहीं मानी? अभी बताऊंगा। हाँ, इसमें है इस पर कि इनमें से क्या-क्या मांग मानी गई। तो अंग्रेज वेस्टफुल खर्चा कर रहे थे सेना पे, बहुत पैसे खर्चा कर रहे थे। इंडियन गरीब क्यों थे, पावर्टी क्यों आ रही थी, देश में फेमाइन चल रहा था, क्या इस पे कुछ किया जाए? ये सब इकोनॉमिक बदलाव है, रिफॉर्म्स है जो अर्ली नेशनलिस्ट मांग कर रहे थे। चाहते थे किसानों को सस्ते में लोन मिल सके, चाहते थे बैंकिंग, इरिगेशन, ये सब फैसिलिटीज इंप्रूव हो, इंडस्ट्रियों को मदद की जाए ग्रोथ करने में, ताकि देश आर्थिक रूप से सुधरे। देश बहुत गरीब था उस समय पे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो सॉल्ट पे टैक्स लगा हुआ था, हमारे देश में नमक पर भी टैक्स लगा था, जो कि हर घर में चाहिए। और ड्यूटी ऑन शुगर, शुगर पे भी टैक्स। सोचिए, बिना चीनी के आपका दूध और बिना नमक के आपकी आपकी सब्जी, समझ रहे हैं? ये सब चीज पे टैक्स लगा था और इसको वो रिड्यूस करने के लिए आंदोलन करते हैं, रिफॉर्म करने के लिए सरकार से कहते हैं। ये था। अच्छा, मैंने छह छह सात सात पॉइंट लिखे हैं, आपको इतने पॉइंट्स याद करने की जरूरत नहीं है। आप इसमें से तीन, मैक्सिमम चार, और उससे ज्यादा नहीं करिएगा, ठीक है? क्यों तीन चार कह रहा हूं पॉइंट्स करने के लिए आपको? क्योंकि जब भी कोई क्वेश्चन आएगा तो इससे बड़े नंबर के नहीं आएंगे, ठीक है? ये पॉइंट वाइज क्वेश्चन बनेंगे, इसीलिए, ठीक है। अब आता है तीसरा और आखिरी डिमांड इनकी क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव डिमांड। मतलब एडमिनिस्ट्रेशन करने में, देश को चलाने में क्या बदलाव लाना चाहते थे। ये चाहते थे कि इंडियन सर्विसेज इंक्लूड की जाए, जो भारत के लिए सर्विसेज है वह इंक्लूड की जाए। वो चाहते थे कि जो आईसीएस एग्जाम है, जो सिविल सर्विस का एग्जाम होता है, जिसको सबसे पहले क्वालिफाई किया था Surendranath Banerjee ने, वह सिर्फ इंग्लैंड में ना हो एग्जाम, इंडिया में भी उसका एग्जाम कंडक्ट कराया जाए। ध्यान दीजिएगा, क्या ये डिमांड्स पूरी हो रही हैं? ये सब भी हमें देखना है। डिमांड करना आसान है, क्या अंग्रेज कुछ मान भी रहे हैं कि नहीं इनकी बात, अभी आपको पता चलेगा इसके बाद। और तो और वो चाहते थे कि एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी में सेपरेशन हो जाए, मतलब कानून बनाने वाले तो लेजिस्लेटिव होते हैं, पर उस कानून को इंप्लीमेंट करने वाले और उस पर फैसला सुनाने वाले दोनों क्या होने चाहिए, अलग होने चाहिए, जैसे एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी। और क्या चाहते थे, म्युनिसिपैलिटी को ज्यादा पावर दिया जाए, ज्यादा कंट्रोल करने का अधिकार दिया जाए। आर्म्स एक्ट और लाइसेंस एक्ट जो इंडियंस के साथ भेदभाव करता था, जो इंडियंस के साथ इस तरह से भेदभाव करता था कि इंडियंस को लाइसेंस लिए बिना आर्म्स रखने की परमिशन नहीं थी, हथियार रखने की परमिशन नहीं थी, जबकि यूरोपियंस को फ्रीडम था। क्यों क्यों भेदभाव है? इसीलिए इसको रिपील किया जाए, इस कानून को वापस लिया जाए और इंडियंस को जॉब मिले हायर लेवल्स पर। अंग्रेज ऐसा कभी नहीं करते थे, जितने भी हायर पोजीशंस हुआ करती थी वो यूरोपियंस के लिए, इंग्लैंड वालों के लिए रिजर्व थी, इंडियंस को हायर पोस्ट नहीं मिलती थी। इवन सेनाओं में भी कॉर्पोरल से ऊपर की रैंक इंडियन को देते ही नहीं थे, सूबेदार के ऊपर की रैंक ना नहीं देंगे इंडियंस को। और प्राइमरी एजुकेशन को इंक्लूड करना यह भी उन लोग चाहते थे ताकि देश में शिक्षा बढ़े। ओहो, और भी डिमांड्स हैं क्या? मैं तो भूल ही गया।
डिफेंस ऑफ सिविल राइट, हमारे राइट्स की रक्षा करना चाहते थे। ये भी राइट्स, ये भी ये भी उन्होंने डिमांड किया राइट्स। हाँ, हमारे पास राइट टू स्पीच हो, राइट टू एसोसिएशन हो, ये राइट्स। तो क्या क्या था, जैसे हमारे देश में बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे, फ्रीडम ऑफ स्पीच हमसे छीन लिया जाता था, अंग्रेज जब मन करता था फ्रीडम ऑफ प्रेस छीन लेते थे। आपको याद होगा vernacular press act Lord Lytton ने पास किया था। तो इस एक्ट में कहा गया था कि इंडियन न्यूज़पेपर्स को क्या करेंगे, हम रोक लेंगे, बंद कर देंगे अगर वो ब्रिटिश के खिलाफ कोई प्रिंट करते हैं तो। क्यों भाई, हमें आजादी होनी चाहिए, हम कुछ भी छाप सकते हैं। क्या आज के न्यूज़पेपर के पास, आज के मीडिया के पास आजादी है कि नहीं? यस और नो? जी हां, एकदम आजादी है। आज न्यूज़पेपर वाले जब चाहें तब, इवन मोदी जी के खिलाफ, गवर्नमेंट के खिलाफ भी कुछ भी छाप देते हैं, कुछ भी न्यूज में छापते हैं, जो भी चाहें। क्यों? क्योंकि फ्रीडम ऑफ प्रेस है। तो आज हमारे देश में आपको freedom of speech and press हर जगह मिलेगा। तो उस समय रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे थे अंग्रेज, हमने इनका विरोध किया। और क्या किया, एक कानून बनाया अंग्रेजों ने, प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट। कहा हम इसको बंद करो। इसमें वो किसी को भी इस कानून के तहत, ये बहुत ही खराब कानून था अंग्रेजों का, इसमें वो किसी को भी अरेस्ट कर लेते थे और उसको जेल में मारते पीटते तड़पाते कुचल देते, उसको मार डालते उसको, हाँ बहुत अत्याचार करते इस व्यक्ति पे बिना किसी प्रूफ के, सिर्फ किस लिए, जांच करने के नाम पर। तो ये कानून बंद करो, इंडियंस पे अत्याचार करने का कानून बंद करो, सिविल राइट्स था हमारा ये भाई। तो ये उन्होंने मांग की। और क्या किया, असेंबल करने का अधिकार, एसोसिएशन बनाने का अधिकार भी उन्होंने से वापस मांगा। तो अंग्रेजों ने इन सब राइट्स डिमांड्स को पूरा किया कि नहीं किया, आइए देखते हैं। अच्छा नहीं, पहले समझते हैं कि इन्होंने इस, इन सब मांग को पूरी करने के लिए, ये डिमांड्स तो हैं, इनको पाने के लिए क्या क्या रास्ते अपनाए। बहुत सारी डिमांड्स हैं, चार मेजर हेडिंग्स में डिमांड है, आप हर हेडिंग में से तीन डिमांड्स कम से कम कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि हेडिंग करके नाम आ जाएगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में क्या डिमांड्स मांगी गई। अब मेथड्स क्या लगाए गए डिमांड्स को पूरा करने के लिए? सबसे बेसिक मेथड जो है उनका वो है कॉन्स्टिट्यूशनल एजिटेशन मेथड। कॉन्स्टिट्यूशन मतलब होता है कानून, हाँ हमारे देश को संविधान चलाता है, भारत को पूरा एक कॉन्स्टिट्यूशन चलाता है किसी भी देश में, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन एजिटेशन मतलब विरोध, मतलब हम विरोध करेंगे, कानून के दायरे में रह करके विरोध करेंगे। तो इस मेथड को उन्होंने फॉलो किया। अब आता है इसके अंदर पहला मेथड क्या है, क्योंकि हमें देशवासियों को एजुकेट करना है, भारत के लोगों को उनका हक बताना है, बताना है इंडियंस को, एजुकेट करना है इंडियंस को कि ये आपके राइट्स हैं। और पहला डिमांड तरीका क्या था उनका, मतलब अपनी मांग मनवाने का उनका क्या मेथड था, मॉडरेट्स किस तरीके से अंग्रेजों से अपनी मांग मनवा लेते थे। पहला मेथड था मीटिंग्स करते थे, मीटिंग्स में स्पीचेस होती थी, मीटिंग्स में ही रेजोल्यूशन पास कराते थे। लोगों से कहते थे आप सब लोग हाथ उठाइए, आप लोग हाथ उठा के बताइए कि कितने लोग इस पक्ष के सपोर्ट में हैं कि देश में, एग्जांपल दे रहा हूं कि देश में सॉल्ट टैक्स बैन हो जाए, तो अगर लोग हाथ उठाएंगे उनसे क्या हो जाएगा, उन लोग एक रेजोल्यूशन पास करेंगे और ये रेजोल्यूशन अंग्रेजों को देंगे भी।
सिर्फ पास नहीं कराते थे, अंग्रेजों को बताते थे कि आम जनता क्या चाहती है। और तो और वह समय समय पे प्रेस पे छापते थे, न्यूज़पेपर्स में छापते थे। अंग्रेजों ने जो कमियां की हैं, जो बुराइयां की हैं, उसका वो क्रिटिसाइज करते थे और समय समय पर उनको मेमो भेजते थे, मेमोरेंडम भेजते थे, लेटर भेजते थे, पिटिशंस भेजते थे और बताते थे कि किस तरीके से उनको कानून में बदलाव की जरूरत है, ऐसे कौन से कानून हैं जिनमें अंग्रेजों को सुधार की जरूरत है हम भारतीयों के लिए। यह तरीका था। ये तो हो गया पहला मेथड। दूसरा मेथड हो गया थ्री पीज। इस मेथड में है थ्री पीज। थ्री पीज मतलब होता है prayer, petitions and protest. Prayer मतलब जानते ही हैं, हाथ जोड़ना, भैया अंग्रेज जी मान जाइए प्लीज। हाँ, पिटिशंस में लेटर करेंगे, भेजेंगे कि प्लीज हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, एक बार, दो बार, तीन बार। क्या करते हैं? मनाना, बहलाना, फुसलाना अंग्रेजों को कि भैया मान जाइए, मान जाइए, मान जाइए। और तो कुछ कर नहीं सकते हैं, लाठी डंडे लेके तो अंग्रेजों के पास पहुंच नहीं सकते हैं, क्योंकि ये लोग मॉडरेट्स हैं, क्योंकि ये Early Nationalist हैं, ऐसा नहीं कर सकते ये लोग, ठीक है ना। तो ये लोग जब भी करेंगे तो पीसफुल मेथड से इंडियंस की प्रॉब्लम्स को अंग्रेजों तक पहुंचाएंगे। इसके लिए उन्होंने एक पेपर भी बनवाया, एक जर्नल बनाई। हाँ, जर्नल का नाम था इंडिया। जर्नल में क्या लिखा रहता था? इंडियंस की प्रॉब्लम लिखी रहती थी और ब्रिटिश के सामने, आम जनता के सामने, अंग्रेजों के सामने इसको पेश कर दिया जाता था। कभी कभी हमारे इंडियन लीडर्स भी जाते थे, इंग्लैंड जाते थे। जब यहां के लीडर्स नहीं सुन रहे हैं तो वो इंग्लैंड जाते थे और वहां की पार्लियामेंट को और वहां की जनता को हम भारतीयों की प्रॉब्लम्स बताते थे। उनमें से दादा भाई नेहरू जी तो आप जानते ही हैं, है ना, grand old man of India. अब आता है क्या अचीवमेंट्स हुआ, इतनी डिमांड्स की, हाँ, Early Nationalist ने कुछ माना भी अंग्रेजों ने कि नहीं? नहीं नहीं, ऐसा नहीं है कि Early Nationalist ने कुछ पाया नहीं देश के लिए। मिला, हमें देश में मिला। क्या क्या मिला? जैसे Early Nationalist ने हमारे देश में लोगों को जागरूक किया, पूरे देशवासियों को देश प्रेम में जोड़ दिया, पूरे देशवासियों में एकता की भावना, फीलिंग ऑफ वननेस लाया, क्योंकि सब एकजुट होते थे, मिलते थे, राय करते थे, डिस्कशन करते थे। और हुआ, इंडियंस ट्रेंड हुए पॉलिटिक्स के बारे में, इंडियंस को पता चल गया कि हमारे आजादी के क्या क्या ख्याल हैं, हमारी लिबर्टीज क्या है, सेक्युलरिज्म क्या है, पॉलिटिकल राइट्स के बारे में इंडियन को पता नहीं था उस जमाने में। इन्होंने ट्रेन किया क्योंकि ये सब पढ़े लिखे थे, हाईली क्वालिफाइड लोग थे, इसीलिए आम जनता में भी नॉलेज फैलाया इन्होंने। और तो और इन्होंने बताया था इंडियंस को कि ब्रिटिश का असली चेहरा क्या है। हालांकि मैंने कहा यहां वो थोड़े कमजोर हो गए, यहां यहां मॉडरेट थोड़े कमजोर हो गए, पूरा रियल कहते हैं ना, असली रूप अंग्रेजों का नहीं दिखा पाए।
और तो और इन्होंने भारत में कई सारे ऐसे प्रोग्राम्स चलाए, कई सारे ऐसे काम किए जिससे इंडियंस को महसूस हो कि इंडिया इंडियंस का है, हम भारतवासियों का है। अब कुछ अच्छे काम जो उन्होंने अचीव करके दिखा दिए। चलिए, क्या अचीवमेंट्स थी उनकी जो सच में उस समय अप्लाई हो पाई। पहला अचीवमेंट यह हुआ कि एक पब्लिक सर्विस कमीशन बनाया गया 1886 में, अर्थात इंडिया में इंडियन लोगों को सर्विस देने के लिए कमीशन बनाया गया। कितनी बड़ी बात है। पब्लिक सर्विस कमीशन जो आज भी है, आपने नाम सुना होगा UPSC, union public service commission, जो आईएएस का एग्जाम कराती है, वो यही बॉडी है। पहले इसका नाम था पीएससी, पब्लिक सर्विस कमीशन। और क्या बनाया, हाउस ऑफ कॉमन्स में एक रेजोल्यूशन पास हुआ जिसमें आईसीएस का एग्जाम अब लंदन और इंडिया में एक साथ होगा। यह भी मांग थी उनकी ना, इससे पहले बताया था, डिमांड्स में बताया था ना, तो ये डिमांड पूरी हो गई। अब इंडियन सिविल सर्विस का एग्जाम भारत में भी होगा और लंदन में भी होगा एक साथ। और तो और एक कमीशन बनाया गया जिसका नाम रखा गया वेबली कमीशन, जो अंग्रेज फालतू खर्चा कर रहे थे आर्मी पर, याद है इससे पहले डिमांड बताया था मैंने, वो भी इनकी मांग पूरी हो गई। अब ये कमीशन बताएगा अंग्रेजों को कि कहां वेस्ट हो रहे हैं खर्चे, क्यों अंग्रेज पैसे बर्बाद कर रहे हैं। और इंडियन काउंसिल को चेंज किया गया, इसके लिए उन्होंने एक इंडियन काउंसिल एक्ट भी बनाया 1892। देखा, इस तरीके से इंडियंस को इंक्लूड करने का मौका मिल गया इंडियन काउंसिल में। आते हैं तो अर्ली नेशनलिस्ट मॉडरेट्स, क्या ये सारे काम अच्छे ही कर रहे थे, सब अच्छाइयां थी? ना ना, कुछ कमियां तो थी अभी भी। तो क्या कमी थी? सबसे बड़ी कमी थी कि इनके मेथड्स इनएडिक्वेट थे, काफी नहीं थे। देश को आजादी कराने के लिए काफी नहीं थे मेथड्स, क्योंकि ये सब कुछ किस पे डिपेंड करते थे? अंग्रेजों की दया पे डिपेंड करते थे। अंग्रेज अगर चाहें तो दे दया करें, कुछ छूट दे दें, कुछ रिफॉर्म्स करें, वरना ना चाहें तो कुछ ना करें, क्योंकि सारा काम प्रेयर, पेटिशंस एंड प्लीडिंग्स पे डिपेंड करता था, जो कि अंग्रेजों की मर्जी है। वो अपने ताकत पर, अपने दम पर अर्ली मॉडरेट्स देश को आजाद नहीं करा सकते थे ना, सवाल ही नहीं। और दे फेल टू रियलाइज, और ये नहीं बता पाए वो लोग कि ब्रिटिश और इंडियन इंटरेस्ट एक साथ नहीं रह सकता, एक तलवार में दो मयाने नहीं रह सकती। हम भी आजाद हो जाएं और अंग्रेज भी देश में रह जाएं, कैसे संभव है? अंग्रेजों को तो हटना ही पड़ेगा। और तो और they fail to draw the masses, आम जनता इनके साथ आंदोलन में नहीं जुड़ पाई। मतलब सिर्फ पढ़े लिखे लोग जो क्वालिफाइड थे, लॉयर्स, बैरिस्टर्स, टीचर्स, ऑफिशियल्स, ये लोग तो थे मेंबर, पर किसान, स्टूडेंट्स, घर की औरतें, वुमेन्स, ना ना ना, ये इनके साथ कभी ज्वाइन नहीं कर पाए। तो इनका मूवमेंट मास मूवमेंट नहीं बन पाया, जन जन का आंदोलन ये लोग नहीं बना पाए, ये इनकी बहुत बड़ी कमी थी। आइए अंग्रेजों के बारे में जानें। ये रहे लॉर्ड डफरिन।
तो लॉर्ड डफरिन, ये जो कांग्रेस बनाई गई 1885 में, इसके प्रति क्या रवैया रखते थे, इनका क्या विचार था? तो शुरुआत में तो गवर्नमेंट खुद इसको सपोर्ट कर रही थी। गवर्नमेंट तो खुद चाहती थी कि एक ऐसी पॉपुलर ऐसी पार्टी बने जो देश के लोगों की प्रॉब्लम्स को अंग्रेजों को बताए, एक सेफ्टी वॉल्व का काम करे। और पार्टी का नाम था इंडियन नेशनल कांग्रेस और फाउंडर का नाम था ए ओ ह्यूम। तो ये खुद अंग्रेज थे, तो अंग्रेजों ने इन सेशंस में खुद पार्टिसिपेट किया। 1885 की मीटिंग्स में खुद बैठते थे। लॉर्ड डफरिन जो वॉइसरॉय थे उस जमाने में, उन्होंने ही खुद इसको सपोर्ट किया था। कलकत्ता में तो वो लोग उनको टी पार्टी में भी बुलाए थे, इवन खुद ब्रिटिश लीडर थे, मौजूद थे उसमें। बट धीरे धीरे लॉर्ड डफरिन इनसे नाराज हो गए। क्यों नाराज हुए? क्योंकि लॉर्ड डफरिन चाहते थे कि कांग्रेस क्या करे, सिर्फ सोशल वर्क करे, पॉलिटिकल काम ना करे। अब कांग्रेस की पार्टी ऑल इंडिया पार्टी है, वो देश प्रेम का काम ना करे, ऐसे कैसे हो सकता है? तो इस बात से लॉर्ड डफरिन उनसे नाराज होने लगे, क्योंकि उनको लगा कि कांग्रेस अब लोगों के लिए काम कर रही है, अंग्रेजों के खिलाफ काम कर रही है, अब वो इससे नाराज हो जाएंगे। अब लॉर्ड डफरिन उल्टा करेंगे, कांग्रेस पे अटैक करना शुरू कर देंगे। एक साल पहले ही तारीफ कर रहे थे, आज कहते हैं कि ये लोग माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी हैं, कहते हैं ये डिसलॉयल बाबूज हैं, या तो कभी-कभी ये तो वायलेंट विलियंस हैं। कांग्रेस के लोगों का नाम इन्होंने पहले कुछ और था, अब कुछ और कर दिया। क्या साबित होता है कि अंग्रेज कभी भी हमारे पक्ष में नहीं थे, वो सिर्फ अपना फायदा, इंग्लैंड का फायदा सोच रहे थे। इंडियंस से उन्हें कोई प्यार नहीं था, कभी नहीं था, सिर्फ अपना फायदा सोचना चाहते थे। बाद में कांग्रेस के लोगों की मीटिंग्स में अंग्रेज आना बंद कर दिए, ब्रिटिश लोगों को आना मना हो गया। और तो और जब ये पॉपुलर होने लगी तो अंग्रेजों को अब समझ में आ गया कि इसको तोड़ना पड़ेगा। कांग्रेस को तोड़ने के लिए, एंटी कांग्रेस बनाने के लिए उन्होंने कुछ ऐसे लीडर्स को चुना जो कांग्रेस का विरोध करते थे, जैसे सर सैयद अहमद खान जी को उन्होंने चुना, राजा शिव प्रसाद जो बनारस के एक राजा हुआ करते थे, ये लोग ब्रिटिश सपोर्टर्स हुआ करते थे, ताकि इंडियंस को डिवाइड करो। अगर कांग्रेस पॉपुलर होगी तो देश में आजादी की मांग करेगी, इसीलिए क्या करो, लड़ाते रहो इंडियंस को। शुरू कर दिया डिवाइड एंड रूल, हिंदूज और मुस्लिम को लड़ाते रहो और मजे करो। ये अंग्रेजों की पुरानी पॉलिसी है। आइए देखते हैं अब हमारे अर्ली नेशनलिस्ट लीडर्स के कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में। आपको तीन कंट्रीब्यूशंस ज्यादा ज्यादा याद कर रहे हैं और कंट्रीब्यूशंस नहीं करना है। हम जो एक्स्ट्रा कंट्रीब्यूशंस कर रहे हैं वो आपकी नॉलेज के लिए कर रहे हैं। आप तीन कंट्रीब्यूशंस पे फोकस करिएगा। सबसे पहले मिलते हैं grand old man of India Dadabhai Naoroji से। तो दादा भाई नौरोजी स्वयं पारसी थे, प्रोफेसर ऑफ मैथमेटिक्स थे एफिल्स्टन कॉलेज बॉम्बे। बॉम्बे में स्वयं मैथ्स के प्रोफेसर हुआ करते थे और बॉम्बे एसोसिएशन नाम की उन्होंने एक संस्था बनाई। और तो और ये खुद एक महान लेखक ज्ञानी थे, न्यूज़पेपर बनाया। क्या नाम था न्यूज़पेपर? नाम था राष्ट्र गोप्तर।
राष्ट्रगोप्तर मतलब होता है सच बोलने वाला, स्पीकर ऑफ ट्रुथ। और तो और इन्होंने एक मैगजीन भी लिखी, नाम था धर्म मार्गदर्शक। तो बहुत ही ये हमारे सारे जो नेशनलिस्ट लीडर हैं कोई आम आदमी नहीं है, सब उस जमाने के सबसे हाईएस्ट एजुकेशनिस्ट हैं। क्या कंट्रीब्यूशन किया देखिए, पहला कंट्रीब्यूशन है ये भारत के एम्बेसडर थे। कहां वैसे तो हम बनाते हैं एम्बेसडर, पर ये अनऑफिशियल एम्बेसडर थे, मतलब हमारे भारत को रिप्रेजेंट करते थे इंग्लैंड में। ये पहले व्यक्ति थे जिन्होंने लंदन में भी एक संस्था बनाई, नाम रखा लंदन इंडिया सोसाइटी, और वहां पर इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ शिकायत करना शुरू की। इंडियंस की जो तकलीफें थी, ग्रीवियंसेस थे, परेशानियां थी, वो पब्लिश किया। सोचिए, इंग्लैंड में रह करके इंग्लैंड वाले लोगों की बुराई करना कितनी बड़ी बात है, वहां पे जाकर के ऐसा करना। और तो और ये पहले इंडियन थे जो ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, जैसे हमारे देश में लोकसभा राज्यसभा है, वहां पर हाउस ऑफ कॉमन्स इंग्लैंड में, वहां के मेंबर चुन लिए गए। इमेजिन, एक गुलाम देश का आदमी इंपीरियलिस्ट कंट्री में जाकर के चुनाव जीत जाता है। सोचिए कितने महान थे दादा भाई नौरोजी। तो कांग्रेस में भी कांग्रेस में भी बहुत एक्टिव पार्टिसिपेशन किया। कांग्रेस जब बनी तो कांग्रेस का नाम भी बदलने वाले यही थे। पहले इसका नाम था इंडियन नेशनल यूनियन, इन्होंने नाम कहा इंडियन नेशनल कांग्रेस। कांग्रेस के तीन बार वो प्रेसिडेंट भी रहे हैं। और सेल्फ गवर्नमेंट का नारा देना, देश में बायकॉट, स्वदेशी, नेशनल एजुकेशन, ये सब बड़े बड़े हाँ रिफॉर्म मूवमेंट्स थे, ये सब लाने वाले स्वयं दादा भाई नौरोजी हैं। और तो और स्वराज्य को पहली बार देश में होम रूल आए, होम रूल मतलब स्वराज्य, मतलब रूल विद इन द ब्रिटिश, ये पहली बार मांग करने की हिम्मत दादा भाई नौरोजी में थी, पहली बार, वो भी कांग्रेस पे। इससे पहले कभी कांग्रेस ने स्वराज्य की मांग नहीं की। First man to ask for Swaraj in India, Dadabhai Naoroji. और तो और इन्होंने अंग्रेजों के अंग्रेजों का असली रूप हमें बता दिया। उन्होंने बता दिया कि अंग्रेज सिर्फ भारत में पैसे के लिए आए हैं, हमें लूटने के लिए आए हैं। इन्होंने लिखा poverty and un British rule in India, जो बताती है अंग्रेजों की सारे सोशल, सारे इकोनॉमिक बुराइयों के बारे में। इन्होंने एक थ्योरी लिखी जिसका नाम है ड्रेन थ्योरी, अर्थात भारत से वेल्थ को ड्रेन करके ले जाना। किस तरीके से अंग्रेज हमें बर्बाद कर रहे थे फाइनेंशियली, ये इस किताब में लिखा है। तो एक तरह से एक ट्रू ट्रू नेशनलिस्ट लीडर थे दादा भाई नौरोजी। आइए अगले महान लीडर्स को परिचय करते हैं। आप पहचान पा रहे होंगे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले महाराष्ट्र से थे, ये भी प्रोफेसर थे, हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर थे फर्ग्यूसन कॉलेज।
इन्होंने जस्टिस रानाडे साहब, हाँ एम जी रानाडे, जस्टिस रानाडे की एक संस्था थी, नाम था डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी, उसको ज्वाइन किया। ये इंग्लैंड भी गए कई बार और उनको एक अवार्ड मिला, नाम था कंपेनियन ऑफ इंडियन एम्पायर। देखा, अंग्रेजों ने इन्हें अवार्ड दिया companion of Indian empire. Gokhale बहुत ही पॉपुलर, कांग्रेस के सबसे पॉपुलर लीडरों में से एक थे। और जब वाराणसी में, यस, जहां से मैं हूं, वाराणसी में 1905 में जब कांग्रेस का सेशन बुलाया गया, उस समय कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे गोपाल कृष्ण गोखले। अब तो याद रखेंगे इस सेशन को, क्योंकि ये सेशन आपके हाँ, sir tarun rupani के शहर में था। आइए इनके कॉन्ट्रीब्यूशंस जानें। तो इन्होंने कांग्रेस को एक कांग्रेस को एक मजबूत संस्था बनाते हुए अंग्रेजों से डिमांड्स करना शुरू किया। क्या परसुएड किया अंग्रेजों को? अंग्रेजों को बताया कि वो बहुत फालतू खर्चा कर रहे हैं, आर्मी पर एक्सपेंडिचर कर रहे हैं, इसके लिए वेवलेस कमीशन बनाया जाएगा, है ना। ये बात उनकी सही साबित हो गई। उन्होंने रेशियल डिस्क्रिमिनेशन का विरोध किया। इंडियंस को हायर पोस्ट नहीं दी जाती थी, अंग्रेज सिर्फ सिर्फ ब्रिटिशर्स को, यूरोपियंस को हायर पोस्ट देते थे। उन्होंने कॉटन पे टैक्स का विरोध किया। उनको जब मेंबर बनाया गया लेजिस्लेटिव काउंसिल का, तो उन्होंने डिमांड की जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव को सेपरेट किया जाए। उन्होंने मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स में एक मेजर रोल प्ले किया। उस समय मॉर्ली और मिंटो, हाँ मिंटो उस समय लॉर्ड थे, वॉइसरॉय थे, और मॉर्ली एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर थे, इनके वो एक मेन मेंबर थे। इन्होंने इंडियन पब्लिक सर्विस कमीशन में एक मेजर रोल प्ले किया। याद रखिएगा, भारत में पहली बार ऐसा हुआ कि पब्लिक सर्विस कमीशन एग्जाम्स होने लगे, तो इनकी वजह से ही पॉसिबल आया। और क्या किया इन्होंने? इन्होंने एक संस्था बनाई, इन्होंने एक संस्था बनाई सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी। क्या था इसका मकसद? इसका मकसद था 1905 में जब ये बनाई गई तो इसका मकसद था इंडियंस को ट्रेन करना, भारत में नए नेशनलिस्ट लीडर्स पैदा हों, भारतवासी देश प्रेम करना सीखें, देश के लिए अपने आप को मर मिटने के लिए सीखें, क्योंकि देश सेवा सबसे बड़ी सेवा है, ये सिखाया लोगों को। और तो और ये इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल अर्थात ब्रिटिश को एडवाइस देने वाली, वॉइसरॉय को एडवाइस देने वाली काउंसिल के मेंबर भी थे। तब इन्होंने क्या किया, सॉल्ट टैक्स पे सॉल्ट ड्यूटी कम करवाई, कॉटन गुड्स पे ड्यूटी को इसका विरोध किया। हाँ, इस पे इफेक्ट आया। इन्होंने टॉल टैक्स कम करवा लिया। इन्होंने एक बिल पास करने की कोशिश की जिसमें प्राइमरी एजुकेशन को कंपलसरी कराया जाए, हालांकि ये बिल पास नहीं हो पाया। और इन्होंने बहुत सारे चेंजेस किए, जैसे जॉब्स की डिमांड की। इन्होंने मांग की कि लैंड रेवेन्यू अर्थात किसानों को जो लगान भरना पड़ता है उसे कम कर दिया जाए। तो कई तरीके से अंग्रेजों को इन्होंने क्या किया, इंडियंस की परेशानियों को बताया कि कहां कहां इंडियंस परेशान है। देखिए कॉमन परेशानियां हैं, सॉल्ट टैक्स कम कर देना, कॉटन पे टैक्स लगना कम कर देना, शुगर पे ड्यूटी घटा देना, लैंड रेवेन्यू लगान कम कर देना, ऐसे बहुत सारे कॉमन चीजें हैं जो उस समय परेशानियां चल रही थी। कोई तो है जो इंडियंस की आवाज उठा रहा है, गोपाल कृष्ण गोखले।
अच्छा, गांधी जी और गोखले में एक खास रिलेशन है। कहा जाता है गांधी जी जब अफ्रीका गए तो वहां साउथ अफ्रीका में गोखले जी स्वयं गए गांधी जी की मदद करने, और जब गांधी जी को भारत लाना था तो वो गोपाल कृष्ण गोखले जी थे, उन्होंने ही गांधी जी को इंडिया बुलाया। 1915 में गांधी जी इंडियन पॉलिटिक्स में आए गोखले जी की वजह से, और गोखले को स्वयं गांधी जी अपना पॉलिटिकल गुरु मानते हैं, पॉलिटिकल मेंटर मानते हैं। अब आते हैं तीसरे और आखिरी Early Nationalist के बारे में। मैंने आपसे पूछा था फादर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, हाँ इस सेक्शन के, इस वीडियो के स्टार्टिंग में पूछा था, तो आपको दर्शन करा दूं फादर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म, महानतम महानतम नेशनलिस्ट लीडर्स हैं Surendranath Banerjee ji. First Indian to qualify for the ICS. सोचिए ये एग्जाम ब्रिटेन में होता था, लंदन में होता था, और एक इंडियन नागरिक का लंदन में जाकर के एग्जाम देना, वो भी 21 साल से कम उम्र की आयु में, ये क्वालिफाई करने वाले व्यक्ति थे, फर्स्ट इंडियन। और तो और ये मैजिस्ट्रेट बने आसाम में, चाहते ऐश की जिंदगी जीते, पर ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि ये खुद अंग्रेजों का विरोध करते थे। इनको डिसमिस कर दिया गया क्योंकि अंग्रेजों की पॉलिसी ऑफ भेदभाव, racial discrimination, blacks and whites का जो डिस्क्रिमिनेशन अंग्रेज करते थे, इस पर वो विरोध करते थे। अंग्रेजों ने इनको निकाल दिया काम से, छोड़ दिया काम, बोला भाड़ में जाए तुम्हारी नौकरी। क्या किया इन्होंने? इंडियन एक संस्था बनाई, नाम रखा इंडियन एसोसिएशन। क्या थी संस्था? ये चाहती थी संस्था कि अंग्रेजों की हर गलत कामों का हम विरोध करेंगे, ठीक है। ये एक बहुत ही पॉपुलर संस्था थी, 1876 में बनाई गई थी। इन्होंने एक ऑल इंडिया पॉलिटिकल पार्टी, पहली ऑल इंडिया पॉलिटिकल एसोसिएशन बनाई, हाँ, नाम रखा इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस, जिसमें भारत भर के सारे लोग जो एजुकेशनिस्ट थे, प्रोफेसर्स थे, टीचर्स थे, लॉयर्स थे, उनको इनवाइट किया कोलकाता में। इसको उन्होंने पहली बार बुलाया। और सुरेंद्रनाथ बनर्जी की संस्था Indian National Conference, Indian Association को ही मर्ज कर दिया गया कांग्रेस में। कहते हैं ये प्रीकर्सर्स ऑफ कांग्रेस थी, कांग्रेस के पूर्व, कांग्रेस के पूर्वज हैं ये, समझ गए। कांग्रेस इसमें बनी है, इनसे बनी है। इनकी आइडियाज बहुत क्लियर हैं कि ये चाहते थे कि देश में लोगों के हक की आवाज सुनी जाए। इन्होंने इसके लिए एक न्यूज़पेपर लिखा, नाम था बंगाली, ये बंगाल का ही न्यूज़पेपर है, बंगाली में लिखा गया है, ठीक। और क्या किया इन्होंने, एक बुक लिखी नेशन इन द मेकिंग, बहुत ही पॉपुलर बुक है नेशन इन द मेकिंग, जिसमें क्या भारत की परेशानियां हैं और भारत किस तरीके से सेल्फ गवर्नमेंट की ओर बढ़ रहा है और कैसे भारत आगे जाकर के एक आजाद देश बनेगा, ये इस किताब में लिखा था। तो यही थे हमारे देश के फादर ऑफ इंडियन नेशनलिज्म।
So I hope chapter आपको पूरा समझ में आ गया होगा। यही एक चैनल है जहां सब कुछ लेटेस्ट बनता है। क्या लगता है आपको ये मैंने पहली बार ये चैप्टर अपलोड किया है? नहीं, आप चाहेंगे तो इस चैप्टर को First Phase of Indian National Movement को आप ओल्ड वर्जन भी देख सकते हैं। इससे पहले मैंने तीन चार ऑलरेडी इस पर वीडियो बना रखे हैं। ये आपके करंट सेशन के अकॉर्डिंग, हाँ इस सेशन के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है, जहां हम हर कुछ कवर कर रहे होते हैं और वो भी एकदम फ्रेशली। तो आपके लिए, यस मेरे सुपरस्टार्स के लिए ये सब कुछ बना है। And thank you and God bless you. बस एक ही मेरी तमन्ना है, आपके मंजिल, आपकी जो आप चाहते हैं, जो करना चाहते हैं, जो परसेंटेज चाहते हैं, वो मिल जाए, वो 95 प्लस हो या 100 ऑन 100 हो। जैसे कि मेरे इस बार के सुपरस्टार्स ने, कई सुपरस्टार्स ने 100 आउट ऑफ 100 अटेन किया हिस्ट्री सिविक्स में। तो मिलते हैं अगले लेसन वीडियो में, और याद रखिएगा जो फ्री है वो आपके लिए है, ये बाद में सब पेड मिलने लगेगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, please do not miss out the live sessions and the premiere sessions. इसमें आपको बेहद एक्सक्लूसिव कंटेंट्स मिल रहे होते हैं, ये सारे नोट्स मिल रहे होते हैं, absolutely free. Bye, God bless you.